अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पैंट ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग तीन डिफरेंट स्टाइल में सिखाने वाली हूँ, बहुत ही आसान एंड बहुत ही सिंपल मेथड से। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों के लिए पैंट ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं होने वाली। तीनों तरीकों में जो भी आपको मेथड सबसे ज़्यादा आसान लगे उसको फॉलो करते हुए आप पैंट ट्राउज़र की कटिंग एंड स्टिचिंग कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले अपना फर्स्ट मेथड स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे कपड़ा ले लिया है, तकरीबन ढाई गज़ ये कपड़ा है। तकरीबन आप लोग दो मीटर में भी बना सकते हैं ये बहुत आसानी के साथ। इसको इस तरीके से डबल किया है, उल्टा तय किया है और इसको मज़ीद इस तरीके से डबल कर लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं लंबाई वाली साइड से पहले चौड़ाई वाली साइड से डबल करके फिर लंबाई वाली साइड से इस तरीके से डबल करके रख लिया है। सबसे पहले तो हम लोगों ने लंबाई ले लेनी है, जितनी भी आपकी लंबाई होगी उससे चार इंच ज़्यादा लेना है। मेरी जो लंबाई थी वो थर्टी एट तैयार है तो मैंने फोर्टी टू इंच पे लिया है। तो आपकी जितनी भी लंबाई तैयार होगी उससे चार इंच एक्स्ट्रा लेना है आपने। तो यहाँ पे नीचे से जो अनइक्वल पार्ट है उसको कट करके मैं इक्वल कर लूँगी, बाकी जितना भी एक्स्ट्रा होगा आपने कट करके उतार देना है कपड़ा। उसके बाद आपने जो चार इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है उसमें दो इंच हमने पांचे के लिए लिया है, तो उसमें दो इंच का पांचे पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे और दो इंच जो हमने लिया है वो हमने ऊपर से नेफे के लिए लिया है। तो पहले सबसे नीचे पांचे का निशान लगा लेते हैं जो नीचे से फोल्डिंग के लिए हम करेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से जब आप ट्राउज़र स्टिच करेंगे तो ये भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ही स्टिच होगा। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से दो इंच का ऊपर नेफे का निशान लगा लेंगे जो ऊपर हमने इलास्टिक लगानी है उसके लिए। तो इधर भी लाइन ड्रॉ कर लेंगे, दोनों तरफ हमने लाइन ड्रॉ कर ली है, दो इंच पांचे के लिए और दो इंच नेफे के लिए। बस सिंपली आप लोगों ने लंबाई लेनी थी, उससे चार इंच एक्स्ट्रा लेना था। उसके बाद दो दो इंच का ऊपर नीचे निशान लगा लेंगे। यहाँ मैंने अपना ट्राउज़र ले लिया है, जो मेरा जो ट्राउज़र का नाप है वो बिल्कुल पैंट ट्राउज़र स्टिच हुआ हुआ है, उसको बिल्कुल आयरन कर लिया है। अच्छे से आपने आयरन करना है ताकि ये बिल्कुल स्ट्रेट हो जाए और इसको इसके ऊपर रखना है कुछ इस तरीके से। ये देखें बिल्कुल सेट कर लेना है, इक्वल कर लेने हैं दोनों पांचे। और इस तरीके से जो मियानी वाली साइड है इसकी, उसको अपनी तरफ करते हुए इस तरीके से बिल्कुल दरमियान में सेट कर लेना है। इस तरीके से देख सकते हैं आप, बिल्कुल दरमियान में आपने सेट कर लेना है इसको अच्छे से इस तरीके से। उसके बाद आपने इसके निशान लगाने हैं। निशान किस तरीके से लगाने हैं वो मैं अब आपको बताऊंगी। जिस जिस शेप में ये वाला स्टिच हुआ हुआ है सेम इसी शेप में ही ये वाला भी स्टिच होगा जो हम कट कर रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसलिए बिल्कुल अच्छे से सेट करके रख लिया। ट्राउज़र आपका बिल्कुल जो नाप वाला है वो बहुत अच्छे से सेट होना चाहिए, तभी आपका जो जो आप Measurement लेंगे वो परफेक्ट होगी। यहाँ पे देखिए बिल्कुल इसके साथ साथ Measurement निशान लगा लेंगे अच्छे से। देखें इसके बिल्कुल साथ साथ निशान लगा लिए हैं हमने। ऊपर से म्यानी का भी सेम इसी तरीके से निशान लगा लेंगे।
यहाँ पे देखें इसी, इसी तरीके से सेम मियानी का, और ऊपर से यहाँ से स्ट्रेट कर देंगे क्योंकि वो इलास्टिक लगी हुई है तो थोड़ा सा स्ट्रेच हुआ हुआ है कपड़ा, तो हम लोग वहाँ से स्ट्रेट ले जाएंगे। दूसरी तरफ से भी सेम इसी शेप में निशान लगा लेंगे जिस शेप में हम लोगों ने ये रखा है ऊपर ट्राउज़र। देखें इस तरीके से, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इसकी कटिंग। यहाँ से भी हम बिल्कुल स्ट्रेट ले जाएंगे, ये इलास्टिक की वजह से ऊपर से स्ट्रेच हुआ हुआ है तो हमने एंडिंग जो पॉइंट है उसका ऊपर वाला उसको स्ट्रेट ही रखा है। अब जो मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ वो फ्यूजिंग का रखा, लगा रही हूँ, जो हम Stitch करते हुए, अ, कपड़ा हमारा अंदर आएगा उसके लिए जो पहले निशान लगाया है वो हमारा तैयार है। और इस सिलाई के लिए हम लोग ये वाला कपड़ा अंदर की तरफ, अ, जो निशान है वो लगाएंगे। वो अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग ले सकते हैं आप, जितना भी आपको कपड़ा फ्यूजिंग के लिए चाहिए उतना उतना आप ले सकते हैं। और उसको इस तरीके से निशान लगा लेंगे और उसकी कटिंग कर लेंगे। अब हम लोगों ने जो, अ, तैयार नाप है वो भी लगा, अ, उसका भी निशान लगा लिया है और फ्यूजिंग वाले के भी लगा लिए हैं। जो हमने फ्यूजिंग रखी थी जिस निशान पे, उस निशान से हम इसकी कटिंग कर देंगे। देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं थी इसकी कटिंग।
यहाँ पे देख सकते हैं इसके जितनी हमने फ्यूजिंग रखी थी उसी निशान से हमने इसकी कटिंग कर चुके हैं और हमारे पैंट ट्राउज़र की कटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। ये one of my favourite method है, मैं हमेशा इस मेथड को यूज़ करते हुए ट्राउज़र की कटिंग करती हूँ। बहुत परफेक्ट शेप आती है, पहनने के बाद बहुत कंफर्टेबल भी रहता है। अब हम अपना सेकंड मेथड करते हैं स्टार्ट। इसमें मैं आपको एक सिंपल shalwar से किस तरीके से आप पैंट ट्राउज़र की कटिंग कर सकते हैं वो सिखाऊंगी। तो चलिए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट।
तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल स्ट्रेट shalwar ले ली है जो बिल्कुल भी, अ, कलियों वाली नहीं है, सिंपल जो स्ट्रेट shalwar होती है उसको ले लिया है। और यहाँ पे जो मैंने जो तह किया है इसको उल्टा, इसको सीधा तह किया है जिस तरीके से Stitch हुई हुई थी। और पांचे एज it is मैंने इसके रहने दिए हैं, उनको मैंने नहीं खोला है और इसको इस तरीके से डबल करके तह कर लिया है। लेकिन आपने जब इसकी कटिंग करनी है तो आपने इसको उल्टा तह करना है shalwar को, फिर आपने कटिंग करनी है। मुझे आपको इसका लुक दिखाना था इसलिए मैंने सीधा तह किया है। ऊपर से नेफा इसका यहाँ से मैंने खोल लिया है और इसको इस तरीके से स्ट्रेट करके इस्त्री कर लिया है ऊपर के कपड़े को। तो इसी तरीके से आपने करना है। उसके बाद आपने नाप ले लेना है, जिस भी नाप का आपको पैंट ट्राउजर बनाना है। तो यहाँ मैंने सिंपली एक पैंट ट्राउजर ले लिया है और उसको भी इस तरीके से तह करके आयरन कर लिया है बहुत अच्छे से और इसको इसके ऊपर इस तरीके से अरेंज करके रख देंगे। तो बस आपने ख्याल रखना है कि shalwar को आपने उल्टा करके इस तरीके से ही सेम तय करना है और उसके बाद रख देना है। और shalwar की जो लेंथ है, जो आपका नाप वाला ट्राउजर है, इससे थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए। अगर तो ज्यादा होनी च-, अगर तो ज्यादा है तो वेल एंड गुड, अगर ज्यादा नहीं है तो आपने परेशान नहीं होना। जैसे ये मेरी जो, अ, जो ट्राउजर है, ये shalwar जो बिल्कुल इसके इक्वल है, तो ऊपर नेफा फोल्डिंग के लिए मुझे ये ट्राउजर से थोड़ा छोटी ही रखनी है, नहीं, जो ट्राउजर Stitch करना है थोड़ा छोटा ही रखना है। तो मैं ऊपर से जब नेफा फोल्ड करूंगी तो थोड़ी सी छोटी हो जाएगा मेरा ट्राउजर, तो मेरे लिए ठीक है। अगर तो आपका ऊपर से कपड़ा नहीं बच रहा तो आप साइड से जो कटिंग से कपड़ा उतरेगा उसका जोड़ ऊपर की तरफ डाल, ला, डाल सकते हैं और उसके बाद आप इसको अंदर की तरफ नेफा फोल्ड करेंगे तो आपका एज it is इसी नाप का बनेगा।
तो यहाँ पे देखें इस तरीके से निशान लगाते जाएंगे। मुझे थोड़ा सा लूज रखना है इस ट्राउजर से, तो मैंने थोड़ा एक पैर से हट के निशान लगाया है और सेम उसी शेप में निशान लगाना है जिस शेप में आपका ये ट्राउजर होगा। सेम उसी शेप में अगर आप निशान लगाएंगे तो आपका trouser pant trouser same उसी शेप में बनेगा जिस शेप में आपका होगा। इस तरफ से भी मैं एक इंच तकरीबन लूज रखना चाह रही हूँ अपना ट्राउजर, तो इसलिए मैंने एक इंच के फासले पे लगाया है। अगर आप अपना ट्राउजर लूज नहीं रखना चाहते नाप वाले ट्राउजर से, तो आप बिल्कुल ट्राउजर के साथ साथ निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने जितना लूज रखना था उतना बाहर की तरफ निशान लगाती जाऊंगी और यहाँ से इस तरीके से म्यानी को फोल्ड करके स्ट्रेट ले जाएंगे हम लोग यहाँ पे, क्योंकि ऊपर इलास्टिक लगी हुई है इस वजह से स्ट्रेच हुआ हुआ है, तो हम लोग वहां से सीधी स्ट्रेट शेप देंगे। तो यहाँ पे सिंपली इस तरीके से करना है था। अब हमने फ्यूजिंग का मार्जिन छोड़ते छोड़ते हुए बाद में कटिंग करनी है। यहाँ पे मैं जो मार्क है वो आपको थोड़े से डार्क करके दिखा देती हूँ। ये देखें, ये देखें हमारा जो पैटर्न है वो परफेक्टली रेडी हो चुका है। तो अब हमने जब इसकी कटिंग करनी है तो इसका थोड़ा सा फ्यूजिंग जितना हमने सिलाई में रखना है उतना मार्जिन छोड़ते हुए फिर कटिंग करनी है आपने। मुझे थोड़ा लूज रखना था इसलिए मैंने ट्राउजर से थोड़ा हटके इसका निशान लगाया था। अगर आपको सेम नाप जितना रखना है तो ट्राउजर के बिल्कुल साथ साथ निशान लगा सकते हैं आप। मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे तो उन्होंने मुझे बोला था कि हम अपना, मुझे ऊपर से लूज रखना है अपना ट्राउजर। इस तरीके से जब आप नाप ले रहे होते हैं तो ऊपर से आप लूज रख सकते हैं, नीचे से भी लूज रख सकते हैं, तो आपका ट्राउजर बहुत ही कंफर्टेबल बनेगा, उससे आपकी शेप में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो वो पहनने भी आप पहनने में भी आपको बहुत कंफर्टेबल रहेगा और दिखने में भी बहुत स्टाइलिश लगेगा। यहाँ पे देखिए सेम इस तरीके से फ्यूजिंग का मार्जिन बाहर की तरफ छोड़ते हुए जो हमने सिलाई में देना है, सेम जिस तरीके से हमने निशान लगाया था उसी तरीके से हम लोग इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसकी कटिंग सिंपली हो चुकी है। अब कुछ भी नहीं करना, ऊपर से नेफा फोल्ड करना है और सेम स्टिचिंग इसकी उसी तरीके से करनी है। अगर आपको ये पांचे नहीं चाहिए तो इसको भी खोल के आप आगे की तरफ कपड़ा बढ़ा के दोबारा इसको फोल्ड कर सकते हैं, इसके अंदर से बुकरम निकाल के। तो ये सिंपल आपका वैसा ही ट्राउजर Stitch होगा जैसे नॉर्मली हमारा pant trouser Stitch होता है।
चलिए अब हम अपना थर्ड मेथड कर लेते हैं स्टार्ट। इसमें मैं आपको proper Measurement के साथ किस तरीके से pant trouser की cutting की जाती है वो सिखाऊंगी यहाँ पे बहुत ही आसान मेथड के साथ। तो चलिए अपना थर्ड मेथड मेथड करते हैं स्टार्ट। कपड़ा लिया है यहाँ पे और इसकी कटिंग कर लेंगे आप लोग। इसकी इसको मैंने चौड़ाई वाली साइड से जिस तरीके से चौड़ाई वाली साइड से हम उसको तय करते हैं उस तरीके से चौड़ाई वाली साइड से इस तरीके से मैंने तय किया हुआ है और इसको इस तरीके से डबल किया है। तो इसको हम लोगों ने सबसे पहले एक पांचा जो फ्रंट साइड है ट्राउज़र की उसको CUT करना है और फिर बैक साइड को। तो चलिए सबसे पहले फ्रंट को CUT कर लेते हैं। उसके लिए हमने ये जो तय किया है तय ऊपर वाली तय को पीछे कर देंगे
और ये सिंगल तह को रहने देंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये जो मैंने डबल किया हुआ है ये वही तह है नीचे वाली, और उसकी जो बंद साइड है वो दूसरी तरफ रखते हुए ओपन साइड को इस तरह अपनी तरफ करते हुए कटिंग करेंगे स्टार्ट। तो सबसे पहले हम लोग Measurement Measurement ले लेंगे, कितनी Measurement की हमारे ट्राउज़र है। तो सबसे पहले ऊपर से मैंने यहाँ पे नेफे का दो इंच का निशान लगा लिया है। सबसे पहले आपने ये निशान लगा लेना है दो इंच का और उसको यहाँ पे इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो ये मार्जिन जो हमारा होगा वो होगा हमारा नेफे का। तो उसके बाद हम लोग Measurement लेंगे ट्राउज़र की लेंथ की, तो वो हम ले लेते हैं। यहाँ पे देखिए मेरे पास जो नाप है वो एक मीडियम साइज़ की औरत का है। आप अगर मीडियम साइज़ की औरत का बनाना चाहते हैं, मीडियम साइज़ का बनाना चाहते हैं तो इस Measurement से बना सकते हैं। इसकी जो लेंथ है वो तकरीबन thirty eight thirty eight point five है। तो हम लोग इसको ले लेंगे, तकरीबन हमने दो इंच नीचे पाँचे के लिए भी रखना है। तो हम लोग यहाँ नेफे का जो निशान लगाया था वहाँ से मेजर करेंगे और यहाँ पे देखें इस तरीके से थर्टी एट इंच पे हम लोग यहाँ पे निशान लगा लेंगे। देखें थर्टी एट पॉइंट फाइव था, थर्टी एट पॉइंट फाइव पे हम लगा लेंगे और उसके नीचे दो इंच या ढाई इंच तक एक्स्ट्रा रखेंगे नीचे पाँचे की फोल्ड के लिए, उसका भी निशान लगा लेंगे और इन दोनों लाइंस इन इन दोनों लाइंस को आप ड्रॉ कर लेंगे नीचे। ये मैं ट्राई कर रही हूँ कि बहुत ही ज़्यादा simple method pant trouser का आपको सिखाऊं, तो होपफुली होपफुली कि बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं हो रहा होगा और आपको क्लियरली समझ आ रही होगी। सबसे पहले हमने नेफे का निशान लगाया है, उसके बाद हमने लेंथ का निशान लेंथ की Measurement लेते हुए उसका निशान लगाया है और दो इंच का नीचे पाँचे का लगाया है। That's it. उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ से मियानी की Measurement लेनी है आपने, किसी भी जो भी नाप हो आपके पास, इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक की Measurement लेनी है हमने। तो यहाँ पे देखिए मेरी जो Measurement है वो तकरीबन बारह इंच के करीब है। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से जो सामने वाली साइड होगी वहाँ से हमने लगाना है। तो ये बारह इंच पे मैं यहाँ पे लगा लूँगी निशान और बारह इंच का ये ये जो मैंने निशान लगाया है ये मैंने मियानी का लगाया है। और उसके बाद हम लोग यहाँ वेस्ट की Measurement ले लेंगे, जितनी भी हमारी ट्राउज़र की वेस्ट होगी। यहाँ पे देखें यहाँ पे इस जगह से हमने Measurement लेनी है। यहाँ पे देखें यहाँ से यहाँ तक की हमने मियानी तक की Measurement लेनी है जितनी भी हो। तो ये देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक की मेरी है बारह इंच। तो यहाँ से हमने Measurement लगानी, यहाँ से हमने निशान लगाना है और बारह इंच पे यहाँ पे निशान लगा लूँगी मैं। यहाँ पे देखिए हमने बारह इंच पे निशान लगा लिया है और ये जो आप वेस्ट का निशान लगाते हैं इससे आगे हमने दो इंच का एक्स्ट्रा निशान लगाना होता है मियानी के लिए। तो इसके बाद हम निशान लगा लेंगे यहाँ से मियानी के लिए। तो यहाँ पे देखें जितनी भी आपकी यहाँ वेस्ट होगी उससे आप लोगों ने दो इंच या ढाई इंच आपने मियानी के लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा लगाना है निशान। तो मैंने यहाँ पे हमने यहाँ पे ढाई इंच का लगाया है और उसको भी इसके साथ मिला देंगे।
अब जो पहले हमने वेस्ट का निशान लगाया था उसको स्ट्रेट ऊपर की तरफ भी मिलाना है हमने। उससे पहले हम लोग ऊपर की ले, ले, ले लेते हैं चौड़ाई। जितनी भी यहाँ की चौड़ाई होगी हमारी ऊपर की, उसका हमने हाफ़ लेना है। जितनी भी आपकी चौड़ाई होगी उसका हाफ़ ले लेना है आपने। यहाँ पे जो मेरी चौड़ाई है वो अठारह इंच है, उसका हम लोग हाफ़ ले लेंगे, तकरीबन नौ इंच तक उसका हाफ़ आ जाएगा। और जितना भी उसका हाफ़ होगा उसका निशान लगा लेंगे हम लोग बीच में। तो चलिए लगा देते हैं। यहाँ पे देखें आठ इंच इसकी जो नौ इंच जो इसकी है वो है हाफ़ है, तो हम यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगाएंगे। और इसको ये जो नीचे से भी हम लोग तकरीबन यहाँ पे निशान लगा लेंगे। इस तरीके से दोनों निशानों का आपस में मिला देंगे। जितनी भी ऊपर से चौड़ाई होगी उसका आपने हाफ लेना है, उतनी Measurement पे नीचे भी निशान लगा के लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये जो हमने मियानी का निशान लगाया था, वेस्ट का निशान लगाया था, उसकी भी स्ट्रेट लाइन ऊपर की तरफ ड्रॉ कर देनी है हमने इस तरीके से। ये देख सकते हैं आप लोग। सबसे पहले हमने क्या किया है, नेफे का दो इंच का निशान लगाया था, फिर हमने लेंथ की Measurement ली, नीचे पाँचे का लगाया, उसके बाद हमने वेस्ट की Measurement ली, वेस्ट में हमने ढाई इंच जो था वो मियानी का ऐड किया। उसके बाद मैंने क्या किया है, ऊपर वाली जो हमारा हमारा नेफा है उसकी जितनी भी चौड़ाई होगी उसका हाफ लेके दरमियान में लाइन ड्रॉ कर ली है। यहाँ पे हल्की सी गुलाई दे दी है उसकी मियानी की। और ये देख सकते हैं आप, जितनी भी ऊपर की हमने निशान लगाया है हाफ का, उतना ही हम नीचे से भी लगाएंगे। ये देख सकते हैं आप, ऊपर का मैंने मैंने हाफ तकरीबन लिया था, साढ़े आठ या नौ इंच तक लिया था, उतना ही नीचे हम लगाएंगे। यहाँ देखें ये लाइन ड्रॉ, दोनों निशानों को आपस में इस तरीके से मिला देंगे। तो अब जितना भी हमारा पांचा होगा, जितनी भी हमारे पांचे की Measurement होगी ट्राउज़र की, ये मैं बता देती हूँ आपको कौन किस पांचे की बात कर रही हूँ। इस पांचे की जितनी भी Measurement होगी, ये जो हमने लाइन ड्रॉ की है बीच में, इससे हाफ इंच राइट साइड पे लेंगे, half inch right side left side पे लेंगे। मतलब मेरी यहाँ पे छः इंच है चौड़ाई, तो मैं तीन इंच एक साइड पे ले लूँगी, तीन इंच एक साइड पे ले लूँगी। इसी तरीके से जितनी भी आपकी चौड़ाई होगी पांचे की, उससे आपने हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट कर देना है इस लाइंस के दोनों तरफ। तो यहाँ पे देखें हमने ऑलमोस्ट निशान लगा लिए हैं सारे, और अब इसको हम लोग शेप दे देंगे पैंट पजामे की, स्ट्रेट पैंट पजामे की। उसके लिए मैंने ये स्केल का यूज़ किया है, और अगर आपके पास स्केल नहीं है तो आप इंची टेप से भी दोनों को मिला सकते हैं। बिल्कुल यहाँ जो मियानी वाला जो निशान था वहाँ पे मैंने स्केल को लगाया है ऊपर, और उसको नीचे वाला जो निशान था पांचे के साथ उसके साथ मिला दिया है। दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से लगा लेंगे, उसकी उसकी तरफ से हमें स्केल को थोड़ा सा टर्न करना है दूसरी तरफ की तरफ। दूसरी तरफ टर्न किया है मैंने, और यहाँ पे इस तरीके से बिल्कुल ऊपर कॉर्नर से लेकर नीचे तक जो पांचे का निशान लगाया था उसके साथ मिला देंगे।
ये देखें हमारा perfect pant straight pant trouser का जो पैटर्न है वो हो चुका है रेडी। अब हमने कटिंग करनी है, तो चलिए कटिंग कर लेते हैं। नीचे से सबसे पहले कटिंग कर लेंगे, उसके बाद साइड्स पे कर लेंगे। मैंने हर चीज़ को नाप ले लेके आपको बताया है, सिर्फ इस वजह से कि जब आप लोग किसी भी Measurement का CUT करने लगें तो आपको बिल्कुल भी कन्फ्यूजन ना हो, आपके पास जो नाप हो उसको देखते, उसको Measurement लेते हुए आप लोग CUT कर लें। यहाँ पे देखें कटिंग कर लिए, ये मेरे फ्रंट जो जो फ्रंट साइड है उसकी कटिंग हुई है। अब हमने बैक साइड की कटिंग करनी है और यहाँ पे जो बंद साइड है उसको सेपरेट कर लेंगे। तो उसके लिए जो साइड पे जो मैंने कपड़ा निकाला, CUT करके निकाला था, उसको बिछा के बिछा लेंगे और उसकी भी कटिंग कर लेंगे। ये देखें इसी तरीके से दूसरा पल्लू भी मैं इसका बिछा लूँगी। बंद साइड को दूसरी तरफ करते हुए, ओपन साइड को अपनी तरफ करते हुए रखेंगे। ये देखें इस तरीके से, ये देखें ओपन साइड को अपनी तरफ किया है इस तरीके से। इसको भी चौड़ाई वाली साइड से डबल किया हुआ है और जो अभी हमने फ्रंट साइड का पैटर्न CUT किया था उसको इसके ऊपर रख देंगे कुछ इस तरीके से और नीचे से इक्वल करते हुए हम ऊपर रखेंगे। हमेशा आपने याद ध्यान रखना है कि जब आप फ्रंट साइड को बैक साइड के ऊपर रखें तो नीचे से इक्वल करते हुए आपने रखना है ताकि जो ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा हो वो निकल जाए। यहाँ पे देखें नीचे से इक्वल कर लेंगे हम और इसको ऊपर से ऊपर की तरफ बढ़ा देंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको ऊपर की तरफ आपने बढ़ाना है, नीचे की तरफ आपने बिल्कुल इक्वल रखना है कपड़े को। इस तरीके से अरेंज कर लेंगे इसको। बैक साइड को भी हमने ऑलमोस्ट इसी पैटर्न के साथ CUT करना है, बट हमारा ये म्यानी की साइड से थोड़ा सा एक्स्ट्रा होता है, उसकी वजह से हम लोग सेपरेटली CUT करते हैं दोनों साइड्स को। तो यहाँ पे देखें, चलिए इसके इसके भी पैटर्न रेडी कर लेते हैं जो बैक साइड का हमने बनाना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग Measurement ले लेंगे। यहाँ पे यहाँ पे यहाँ से म्यानी से यहाँ तक की Measurement जितना भी आपका यहाँ पे मोस्टली हम लोग दो, अगर आप हेल्दी हैं तो दो इंच भी ले सकते हैं और अगर आप स्मार्ट हैं तो एक इंच भी ले सकते हैं। मेरे कपड़े की चौड़ाई ही इतनी है कि मेरे पास एक इंच का मार्जिन बचा है, तो मैंने एक इंच ही लिया है। मैं बहुत ज़्यादा हेल्दी बंदे का नहीं बना रही हूँ ये, और मतलब बहुत ज़्यादा हेल्दी औरत का नहीं बना रही हूँ। अगर आप बहुत हेल्दी का बना रहे हैं तो आपको कपड़े की चौड़ाई भी ज़्यादा चाहिए होगी, जिसकी वजह से आपका दो इंच का एटलीस्ट मार्जिन बचे यहाँ पे। तो अगर आप मीडियम साइज़ की औरत का बना रहे हैं तो इतना भी इनफ है। ऊपर से भी मैंने एक इंच का ही निशान लगाया, जितना आप नीचे से लेंगे उतना ही ऊपर से लेंगे और उसको भी इसी तरीके से सेम म्यानी की शेप में गुलाई दे देंगे, देख सकते हैं आप। उसके बाद यहाँ जो है ऊपर से लंबाई वाली साइड से हमने लेना है तकरीबन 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 हम लोगों ने दो इंच का निशान लगाना है ऊपर से, या डेढ़ इंच भी आप ले सकते हैं अगर आपकी लंबाई कम बच रही है तो। अब इसको यहाँ पे तिरछी शेप देनी है, जो बैक साइड है इसकी हमने यहाँ पे तिरछी शेप देनी है कुछ इस तरीके से।
ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से तिरछी शेप दे दी है हमने। और यहाँ पे भी अब बिल्कुल जो एक इंच का ऊपर की तरफ मार्जिन रखा था उसी तरीके से यहाँ के यहाँ पे भी मार्जिन रख लेंगे हम लोग, तकरीबन एक इंच या दो इंच का भी रख सकते हैं आप लोग अगर आप ज़्यादा हेल्दी हैं तो। यहाँ मैंने जो रखा है वो डेढ़ इंच का रखा है, यहाँ से यहाँ तक का, और उसको भी स्केल के साथ उसी शेप में मैं दे दूँगी। ये स्केल बहुत ही आसानी से अवेलेबल है मार्केट में, आप ले सकते हैं। इससे पैंट पजामे की शेप बहुत ज़बरदस्त आती है, बट अगर आपके पास नहीं है तो आप स्ट्रेट जो जो स्केल होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए बैक की भी कटिंग कर लेते हैं। बैक की कटिंग भी उसी शेप में करनी है जिस शेप में हमने इसका पैटर्न रेडी किया है, और इस तरीके से यहाँ मैंने अभी फ़िलहाल लेडीज़ के पैंट पजामे की बताई है। मैं अपनी अपकमिंग वीडियोस में आपको बेबी बॉय का स्ट्रेट जो पैंट पजामा किस तरीके से Stitch करते हैं वो भी बताऊंगी। और यहाँ पे देखें हम लोग लेंथ की साइड से जो हल्का सा अनइक्वल पार्ट है उसको ट्रिम कर देंगे और इस साइड से भी कर लेंगे। इस साइड पे हमने बिल्कुल भी कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं रखना है, सिर्फ हम लोगों ने मियानी वाली साइड से एक्स्ट्रा रखना है। इस, इस वाली साइड से बिल्कुल इक्वली हम CUT करेंगे। तो चलिए उस यहाँ का भी बंद पार्ट जो है उसको ओपन कर लेते हैं इस तरीके से। तो देख सकते हैं आप लोग पैंट पजामे की कटिंग, ट्राउज़र की कटिंग हो चुकी है। होपफुली कि यहाँ तक कोई कन्फ्यूजन नहीं हुई होगी और मैंने बहुत ही क्लियरली और बहुत ही आसान मेथड से आपको बताने की कोशिश की है। तो चलिए अब स्टिचिंग करते हैं स्टार्ट। स्टिचिंग की भी बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। स्टिचिंग करने के लिए हमने क्या करना है, दोनों फ्रंट को और बैक को अलग अलग करना है और इसकी जो म्यानियाँ हैं उनकी सिलाइयाँ लगानी है। ये देख सकते हैं आप लोग, दोनों की अलग अलग लगानी है। फ्रंट की पहले लगा लेनी है, फिर बैक की लगा लेनी है। तो याद है मैंने ये जो सारी कटिंग की थी वो उल्टा कपड़ा तह करके की थी और इसलिए इसको उल्टी तह पे ही इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। ये फ्रंट की लगा ली है, इसी तरीके से बैक की भी लगा लेंगे। उसी शेप में लगानी है जिस शेप में आपने म्यानी की कटिंग की हुई है। ये देख सकते हैं इस तरीके से दोनों तरफ से सिलाइयाँ लगी हैं। अब हमने इसको इस तरीके से ओपन करना है, इस तरीके से म्यानी की सिलाई को बीच में रखते हुए। और यहाँ पे देखें फ्रंट वाली साइड के सीधी साइड अपनी तरफ करते हुए मैंने इस तरीके से रखा है। इसकी उल्टी साइड मैंने दूसरी तरफ रखी है और जो फ्रंट साइड है और सॉरी जो पहले मैंने रखी है वो बैक साइड का रखा है सीधी साइड अपनी तरफ करते हुए। और अब मैं फ्रंट साइड की सीधी तरफ सीधी साइड अपनी तरफ उल्टी साइड अपनी तरफ करते हुए रखूँगी। और यहाँ पे देखें इनकी जो साइड वाली सिलाइयाँ हैं, जो फ्रंट को और बैक को आपस में ज्वाइन करना है इस तरीके से, जो साइड वाली सिलाइयाँ हैं उसको हमने लगाना है इस तरीके से ऊपर से नीचे तक। ऊपर से स्टार्ट करना है, नीचे तक आपने लेके आना है ताकि अगर कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा हो वो नीचे की तरफ आ जाए। ये देखें म्यानी की सिलाइयाँ लगाने के बाद इस तरीके से खोल के हम लोगों ने साइड के पांचों की सिलाइयाँ लगानी है, फ्रंट और बैक के दोनों को आपस में ज्वाइन करके कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से दूसरी तरफ वाले पांचे पे भी इसी तरीके से हमने लगानी है। ये देखें दोनों को इस तरीके से मिला के और हम लोग सिलाई लगा लेंगे।
तो चलिए यहाँ पे सिलाई लगा लेते हैं दोनों तरफ।
ये देख देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है इसको बनाना। अगर आपको पैटर्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया है तो तकरीबन 20 से 25 मिनट में आप ये ट्राउज़र Stitch कर सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली। और इसको पहनने के बाद जो शेप आती है वो बहुत ही ज़बरदस्त आती है और ये ट्राउज़र बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहता है। दोनों तरफ से इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से सिलाइयाँ लगा ली हैं हमने और कुछ इस तरीके से हम आई है शेप। यहाँ पे देखें इस तरीके से ऊपर से नीचे तक की सिलाई लगा ली है, दोनों दोनों तरफ से ज्वाइंट हो चुका है। अब हमने आ, क्या करना है, नीचे जो आ, जो अनइक्वल पार्ट है ऊपर से लगाते हुए हमेशा नीचे की तरफ आना है और नीचे से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको इस तरीके से ट्रिम कर देना है। दूसरी तरफ भी देखें इसी तरीके से लगाई है सिलाई और उसको उस उस पर भी यही करना है कि जो एक्स्ट्रा पार्ट नीचे से होगा उसको ट्रिम कर देंगे हम लोग इस तरीके से। तो चलिए अब हम ऊपर जो बेल्ट है वो लगा लेते हैं, जो इलास्टिक हमने लगानी है वो लगा लेते हैं। इलास्टिक की Measurement किस तरीके से लेनी है वो यहाँ मैं बहुत Easy Trick आपको बताऊंगी कि यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों ने जितनी भी आपकी वेस्ट होगी उसकी Measurement ले लेनी है, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक की जो Measurement है वो तकरीबन साढ़े तेईस इंच है, तकरीबन ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव है। तो साढ़े तेईस इंच को हम लोग जितनी भी हमारी यहाँ पे Measurement होगी वेस्ट की एग्जैक्ट उतनी ही चौड़ी हम लोगों ने इलास्टिक लेनी है। यहाँ पे देखें जितनी मेरी वेस्ट की Measurement थी उतनी ही चौड़ी मैं ले लूँगी। मेरी साढ़े तेईस इंच थी और हम लोग ले लेंगे यहाँ पे चौबीस इंच तक, जो इसको ज्वाइन करते वक्त थोड़ा सा सिलाई में आएगा उसके लिए एक्स्ट्रा रखी है। देखिए मैंने इसको डबल करके CUT नहीं किया है, बिल्कुल स्ट्रेट इसकी Measurement लेके CUT किया है, उसके बाद इस तरीके से डबल कर लिया है। अब इसको यहाँ से इस तरीके से ज्वाइन कर लेंगे यहाँ पे। तो ये देखें बिल्कुल आसान तरीका है, जितनी भी आपकी वेस्ट होगी उतनी ही इलास्टिक लेनी है आपने और बाद में उसको डबल कर लेना है। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से ऊपर इसको फोल्ड करेंगे कपड़े को इलास्टिक के ऊपर और इलास्टिक के बिल्कुल ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल उसके साथ साथ हमने सिलाई लगानी है, ध्यान रखना है आपने। और इक्वल कपड़ा देते हुए अंदर इक्वल कपड़ा अंदर देते हुए सारी चारों तरफ से हम लोगों ने इसमें इलास्टिक अटैच कर लेनी है। जैसे ही हमारी इलास्टिक ख़त्म हो जाए हम इलास्टिक को अपनी तरफ स्ट्रेच करेंगे और सिलाइयाँ लगाते जाएंगे। ये देखें ये बहुत ही आसान ट्रिक थी कि हमें कितनी इलास्टिक लेनी चाहिए कितनी वेस्ट पे। तो सिंपली आपके पास जो भी नाप हो उसकी वेस्ट की Measurement लें और उसके बाद इलास्टिक की Measurement लें और उसको डबल करके अटैच कर दें। तो यहाँ पे देखें इस तरीके से हम बिल्कुल किनारे किनारे पे इसकी सिलाई लगाते जाएंगे और इलास्टिक को अपनी तरफ स्ट्रेच करते जाएंगे। ये देख सकते हैं इस तरीके से।
इलास्टिक यहाँ पे जो आ, मैंने बेसिकली ली है वो तकरीबन डेढ़ इंच जितनी चौड़ी ली है। अगर आप एक इंच जितनी भी लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। और इसके बाद हम लोगों ने इस, इस इलास्टिक के ऊपर भी सिलाई लगानी है। अगर चौड़ाई में कम हो इलास्टिक तो हम एक ही सिलाई लगाते हैं, बट अगर इलास्टिक चौड़ाई में थोड़ी डेढ़ इंच जितनी हो जितनी मेरी है तो इसमें हम दो लगाएंगे। यहाँ पे देखें इलास्टिक परफेक्टली अटैच हो चुकी है। अब हमने जो इसकी चुन्नट्स है उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है चारों तरफ इस तरीके से, ताकि ये परफेक्टली चारों तरफ इक्वली जो चुन्नट्स हैं वो आ जाएं। यहाँ पे देखें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी हैं। डबल होने के बाद देखें इसकी चौड़ाई बारह इंच आ गई है, ये देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद अब हमने इसके ऊपर ऊपर बिल्कुल सिलाई लगानी है। यहाँ पे देखें बिल्कुल ऊपर ऊपर लगानी है और इलास्टिक को अपनी तरफ स्ट्रेच करते हुए लगानी है, अपनी तरफ खींच के लगानी है ताकि चुन्नट्स बहुत परफेक्टली बने। और यहाँ पे देखें सब ऊपर की तरफ मैंने लगाई है, ऊपर से तकरीबन थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ते हुए, और उसके बाद नीचे की तरफ से भी थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ते हुए इस इस इलास्टिक के ऊपर मैं दो सिलाइयाँ लगा रही हूँ। अगर आपकी चौड़ाई में कम है तो आप एक भी लगा सकते हैं। यहाँ पे देखें अपनी तरफ स्ट्रेच करते जाएंगे इलास्टिक को और सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखें बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है इलास्टिक अटैच करना। और यहाँ पे देखें इस तरीके से मेरी इलास्टिक अटैच हो चुकी है, कितनी परफेक्ट शेप आई है इसकी, ये देख सकते हैं आप लोग दोनों साइड से। और इस तरीके से ये हमारी फ्रंट साइड आती है। जब हमने बैक साइड थोड़ी सी डेढ़ इंच जितनी ऊपर CUT की थी तो ये इस तरीके से इस वजह से की थी कि ये वाली शेप आए, तो जो अगली वाली साइड जो नीचे की तरफ होती है उसको हमेशा हम आगे की तरफ करते हुए पहनते हैं। तो ये आपने ख्याल रखना है। नीचे जो हमने एक्स्ट्रा रखा था उसको फोल्ड कर लेंगे अब, और दोनों पांचों को, और नीचे की जो सिलाइयाँ हैं वो लगा लेंगे। तो मैं आपको बता रही थी इलास्टिक का जो हम आगे की तरफ जो आगे की तरफ बढ़ा हुआ जो साइड होती है उसको हमेशा आगे की तरफ करते हुए पहनते हैं। अगर आप पीछे की तरफ करते हुए पहन लेंगे तो उससे ट्राउज़र खिंच सकता है या फट सकता है। तो ये एक जो इसकी ट्रिक थी जो मैंने आपको बता दी है कि इस बात का आपने ख्याल रखना है, क्योंकि मोस्टली हम लोग यही करते हैं ट्राउज़र्स में कि हम लोग जो नीचे वाली साइड है वो पीछे की तरफ पहन लेते हैं बे बेदहानी के साथ, जिसकी वजह से हमारा ट्राउज़र फट जाता है। तो ये आपने बिल्कुल ख्याल रखना है, जो नीचे वाली साइड होती है उसी को आगे की तरफ करना है। यहाँ पे देखें जो ट्राउज़र है उसके पांचों के बिल्कुल किनारे किनारे पे इस तरीके से फोल्ड करके लगा लेंगे। बिल्कुल जितना हमने डेढ़ दो इंच जितना एक्स्ट्रा रखा था उतना ही फोल्ड करना है अंदर की तरफ, उसके किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। अब ये सिलाई लगा ली है। पांचों को मैंने डबल किया है यहाँ पे, और इसकी चौड़ाई की ले लेंगे Measurement. हमारी तकरीबन चौड़ाई जो थी वो छः इंच थी, मैं यहाँ साढ़े छः इंच थोड़ा सा लूज़ रख रही हूँ उससे, तो साढ़े छः इंच जितना निशान लगाएंगे पाँचे पे मैंने लगाया है, और इसको इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। जिस शेप में हमने CUT किया था इक्वल करते जाएंगे कपड़ा, और उसी शेप में हम लोग इसकी सिलाई लगा लेंगे। देखें इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे।
दूसरी तरफ से भी लगा लेंगे। दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से करना है। जो पांचे की जो चौड़ाई है वो ले लेनी है इक्वली। साढ़े छः इंच की मैंने एक तरफ से ली थी तो दूसरी तरफ से भी साढ़े छः इंच की ही आपने लेनी है। और इस तरीके से निशान लगा के और इस इसकी भी सिलाई सेम उसी तरीके से लगा लेनी है जिस तरीके से हमने दूसरे पांचे की लगाई है। इक्वल डिस्टेंस अंदर कपड़े का छोड़ते हुए और जिस शेप में हमने कट किया है सेम उसी शेप में सिलाई लगानी है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना आपने। यहाँ पे देखें सिलाइयाँ लग चुकी हैं, ट्राउज़र हो चुका है ऑलमोस्ट रेडी और इसको सीधा करके इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखा दूँगी। और इसको आयरन कैसे करते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। आयरन करने के लिए हम लोग इसकी जो सिलाई है उसको मिड में इस तरीके से करके, बिल्कुल जिस तरीके से हम लोग पैंट जो फॉर्मल पैंट होती है जिसकी जिस तरीके से उसकी हम लोग जिस जिस तरीके से उसको हम आयरन करते हैं सेम उसी तरीके से हमने इसको भी आयरन करना है। देखिए सिलाई को बिल्कुल बीच में रखते हुए इस तरीके से अरेंज करते हुए इसको आयरन करना है और फिर जो दूसरी वाली साइड है वो इसके ऊपर रखते हुए उसकी भी सिलाई को बिल्कुल मिड में लाते हुए उसको भी इसके ऊपर रखते हुए आयरन कर लेंगे हम लोग। यहाँ मैं पूरा आयरन करके इसका फाइनल लुक दिखा देती हूँ।
यहाँ पे मैंने इसको आयरन करके इसका फाइनल लुक अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये बनने के बाद कितना परफेक्ट लग रहा था। तीनों मेथड को इसी तरीके से आप Stitch कर सकते हैं, सेम इसी तरीके का लुक आएगा उसको बनने के बाद। इन तीनों मेथड में से मेरा जो फेवरेट मेथड है वो सबसे फर्स्ट वाला था। मैं हमेशा उसको फॉलो करते हुए ट्राउज़र की कटिंग करती हूँ, मेरी उसकी शेप बहुत ही परफेक्ट आती है। इस तीनों मेथड में से जो आपको आसान मेथड लगेगा उसको फॉलो करते हुए आप पैंट ट्राउज़र की कटिंग कर सकते हैं। और मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा कि इन तीनों मेथड में से कौन सा मेथड सबसे ज़्यादा आसान था और कौन सा आप लोगों का फेवरेट मेथड है और आप लोग किस मेथड से कटिंग करते हैं। तो यहाँ तक वीडियो देख लिए, वीडियो पसंद आई है तो मुझे लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।